ICAR का रजिस्ट्रेशन जब तक मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक ओपन नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी आपके मन में बहुत सारे सवाल होंगे कि इस रैंक पे, इस परसेंटाइल पे क्या मुझे रजिस्ट्रेशन करना चाहिए, पाँच सौ रुपये अपना फंसाना चाहिए या फिर नहीं। तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। उस वीडियो में हम कैटेगरी वाइज देखेंगे कि हाँ आपको इस कैटेगरी में इस कोर्स के लिए अप्लाई करना है या फिर नहीं। तो शुरू करते हैं बिना समय गवाए इस वीडियो को। तो दोस्त अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और अब हम चलते हैं वीडियो की तरफ। डिस्क्लेमर मैं दे देता हूं, ये कोई फाइनल कट ऑफ नहीं है, ये कोई फाइनल ये नहीं है कि इतने तक ही मिलेगा, इसके आगे भी मिल सकता है, पीछे भी मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ऑल कोर्सेज का बता देता हूँ, बी एस सी ए जी को थोड़ा हम पीछे रखते हैं। तो ऑल कोर्सेज में ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने अपना एग्जामिनेशन पीसीबी, पीसीए या फिर एबीसीसी दिया है उनके लिए, या फिर आप बीएससी एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, उसके बाद फॉरेस्ट्री, इन कोर्सेज में एडमिशन चाहते हैं तो आपको कहाँ तक काउंसलिंग करनी चाहिए, किस रैंक तक। तो सबसे पहले अगर आपकी रैंक ओवरऑल चौदह हज़ार, फोर्टीन थाउजेंड टू फिफ्टीन थाउजेंड है तो आपको रजिस्टर कर लेना चाहिए। अगर आपकी रैंक फिफ्टीन थाउजेंड से ज़्यादा है तो बिल्कुल आपको रजिस्टर नहीं करना चाहिए। ये मैं किसकी बात कर रहा था, जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं कौन सी रैंक ये वाली थी। ये वाली रैंक आपकी ओवरऑल मैंने बताई है चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार। इसके ऊपर आपको रजिस्टर नहीं करना है, आपको अगले साल के लिए तैयारी शुरू कर देना है, ठीक है। ये हमने बात कर ली जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस की। अब हम बात कर लेते हैं एससी और एसटी कैटेगरी में कहाँ तक आपको रजिस्टर करना चाहिए। कोर्स हमारे सेम है, एग्री, हॉर्टी और अपना फॉरेस्ट्री, पीसीबी, एबीसी और पीसीए। अब यहाँ पे 2000 से 2200 तक जिसकी कैटेगरी रैंक है एससी में, वापस से रिपीट करूंगा, 2000 से लेके 2200 कैटेगरी रैंक है एससी में अगर आपकी, तो बिल्कुल आपको रजिस्टर कर लेना चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बात आती है एसटी कैटेगरी में। तो एसटी कैटेगरी में अगर आपकी रैंक 1000-1200 के आसपास तक भी है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ पे आपको कॉलेज मिलने वाला है, बट आपको यहाँ तक रजिस्टर करना चाहिए। अगर आपकी रैंक एसटी कैटेगरी में 1200 के ऊपर आ रही है तो आपको रजिस्ट्रेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आईसीआर मेन काउंसलिंग में आप अगले साल के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं, या फिर जब कॉलेज लेवल काउंसलिंग कहीं पे भी होता है तो उसका इंतज़ार करें, अथवा ICAR Counselling में अपना समय व्यर्थ ना करें, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ जानी चाहिए। कितने भी वीडियो देख लोगे दोस्त, कोई थोड़ा कम बताएगा, कोई थोड़ा ज़्यादा बताएगा, लेकिन जो एग्जैक्ट बताने वाला है वो आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं टेक्निकल कोर्सेज की, जिसमें केवल एलिजिबल होते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, यानी जिन्होंने अपना एग्जामिनेशन आईसीआर का पीसीएम से दिया है उनके लिए हम देख लेते हैं। तो ऐसे सभी स्टूडेंट्स जिनकी ओवरऑल रैंक जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस में 21,000 से लेके 23,000 के आसपास है, इस रेंज में है। अगर 23,000 ओवरऑल रैंकिंग है तो बिल्कुल आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना चाहिए टेक्निकल कोर्सेज में, आपको चांस है। अब ये नहीं है कि यहाँ 24,000 रैंक पे आपको बीएससी एग्रीकल्चर मिल जाएगा, लेकिन अगर आप BTech agricultural engineering, dairy tech या फूड टेक करने जाओगे, पीसीएम से आपने एग्जामिनेशन दिया है तो आपको इसमें चांसेस बनेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे बताया लगभग 21 से लेके 23 तक, लेकिन 24 तक भी आप रजिस्ट्रेशन कर लेना अगर आप बीटेक फूड टेक में इंटरेस्टेड हो, ठीक है। ये हमने बात कर ली जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की। अब हम बात कर लेते हैं कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स की जिन्होंने एग्जामिनेशन अपना पीसीएम से दिया है। सभी स्टूडेंट्स को रजिस्ट्रेशन करना है, एसटी कैटेगरी के जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपना एग्जामिनेशन पीसीएम से दिया है। इसके अलावा एससी कैटेगरी में भी जितने स्टूडेंट्स हैं इनको भी अपना रजिस्ट्रेशन करना है। जिन्होंने एग्जामिनेशन दिया है, फिजिकली चैलेंज स्टूडेंट हैं, उनको सभी को रजिस्ट्रेशन करना चाहिए ICAR Counselling के लिए। भले ही आपके नंबर कितने भी आए हों, फिजिकली चैलेंज्ड हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। अगर आप कोई यूनिवर्सिटी चाहते हैं तो आपको वो मिल जाएगी लास्ट तक में। ऐसे स्टूडेंट्स जो यूपीएस कैटेगरी में आते हैं तो जो रैंक मैंने आपको यहाँ पे बताई है उस पर आप ऐड कर लेंगे फाइव टू एट थाउजेंड, ठीक है। फाइव टू एट थाउजेंड आप उसमें ऐड कर लेंगे। जैसा मैंने मान लीजिए अप्रॉक्स पंद्रह हज़ार बताया, पंद्रह हज़ार तक रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। आपका यूपीएस है तो आप बीस से लेके तेईस हज़ार तक भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है, अगर आपके रैंक कार्ड में यूपीएस लिखा आ रहा है। बाकी और किसी भी स्टूडेंट्स के लिए ये मैं नहीं बता रहा हूँ। गाइडेंस एक ऐसी चीज़ है जो अगर सही टाइम पे मिल जाए तो लाइफ बन जाती है, उसके बाद की तो उसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाती है। सही टाइम पे सही डिसीज़न आपको कैसे लेना है, यही रोल प्ले करता है सबसे बड़ा गाइडेंस का। वो इंपॉर्टेंस आपको धीरे-धीरे समझ में आ जाएगी जैसे ही आप अपने करियर में ग्रो करेंगे, अपने आगे फ्यूचर को बिल्ड करेंगे। ICAR मेंटरशिप 2022 की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी जा रही है और फर्स्ट कमेंट में मैंने पिन कर दिया है, तो उस लिंक पे क्लिक करके आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और मेरे साथ जुड़ सकते हैं डायरेक्टली थ्रू द व्हाट्सएप और कॉल। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर देना। इस वीडियो का हम लाइक एम रखते हैं 500 लाइक्स का। आशा करता हूँ आप बहुत जल्द कर देंगे। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना जिससे कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। मिलता हूँ मैं आपको किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें krishi Kranti यूट्यूब चैनल सचित आनंद के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं प्रेम दा प्याला पी आया, मैं प्रेम दा प्याला पी आया, एक पल में सदियाँ जी आया।